श्री Chirag Paswan जी आए, आदरणीय Pappu Yadav जी आए, सब लोग आए, सब लोगों को आमंत्रण दिया गया था, भेजा गया था। श्री Chirag Paswan जी आए, आदरणीय Pappu Yadav जी आए, सब लोग आए, सब लोगों को आमंत्रण दिया गया था, भेजा गया था। अभी तो वो महागठबंधन में है नहीं। जब आप राजनीतिक सवाल करेंगे तो वो वहाँ पर उन्होंने अपनी बात जो वो कह रहे थे उन्होंने कहा।
नमस्कार, मेरा नाम प्रेम है और आप लाइव स्ट्रीम देख रहे हैं। देखिए, कहा जा रहा है कि इफ्तार पे भी अब सियासत हो रहा है। बीजेपी के लोग लगातार आरोप लगा रहे हैं कि एक ओर बिहार जल रहा है और दूसरी ओर इफ्तार पार्टी दे रहे हैं। पर कल Rabri Awas पे था दावते इफ्तार का पार्टी और तस्वीर कुछ अलग दिखा। अलग इसलिए दिखा कि जो लोग नौ साल से Rabri Awas में प्रवेश नहीं किए थे वो भी पहुंच गए। जो नीतीश के लगातार विरोध करते थे वो भी जाकर पैर छू लिए। हमारे साथ बात करने के लिए हैं आरजेडी के प्रवक्ता Mrityunjay Tiwari. तिवारी जी, इफ्तार पे सियासत शुरू है।
देखिए, इफ्तार को इफ्तार ही रहने दिया जाए, लेकिन ये बिहार में अक्सर जब भी आदरणीय लालू प्रसाद जी हमारे पार्टी के यहाँ दावत इफ्तार का आयोजन होता है तो सियासत रफ्तार पकड़ती है, ये देखा गया है। तो इसको सियासत के चश्मे से नहीं देखा जाना चाहिए, क्योंकि दावत इफ्तार में सब लोगों को आमंत्रित किया गया था। सभी लोग, आपने देखा होगा कि किस तरह से रोज़ेदारों की भीड़ उमड़ी थी। ये सब नेताओं की भी हमने कहा कि सब लोग मिल बैठ करके इस मुल्क के, इस प्रदेश की तरक्की बेहतरी के लिए दुआ मांगने का काम सब लोगों ने किया।
नेताओं के भी भीड़ उमड़े थे।
ये हमारे लिए मायने रखता है। और जहाँ तक सियासत की बात है तो स्वाभाविक है, सारे लोग आए, श्री Chirag Paswan जी आए, आदरणीय Pappu Yadav जी आए, सब लोग आए, सब लोगों को आमंत्रण दिया गया था, भेजा गया था।
तेजस्वी जी के Chirag Paswan से ट्यूनिंग कैसी?
भाई जब श्री चिराग भाई श्री Chirag Paswan जी ने क्या कहा कल?
कैसी? अच्छा, खराब? हाँ,
उन्होंने खुद ही कहा कि आदरणीय लालू प्रसाद जी के परिवार के साथ पारिवारिक संबंध है।
अच्छा,
तो ये सब लोग जानते हैं।
Pappu Yadav का?
Pappu Yadav जी तो हम लोग के पार्टी के नेता रहे हैं, सांसद रहे हैं, तो उनका तो पार्टी पहले वही घर ही था।
यानी साफ है कि Chirag Paswan और पप्पू जी।
आदरणीय अभी देखिए, अब कौन क्या होगा कल भविष्य में ये तो कोई नहीं बता सकता। राजनीति में राजनीति में ना कोई परमानेंट दोस्त होता ना दुश्मन होता, संभावनाओं के द्वार हमेशा खुले रहते। लेकिन सब लोगों को पता है वो जो कल दावते इफ्तार का केंद्र था वो बिहार की राजनीति का आप सब लोग जानते हैं एक ऐसा विश्वविद्यालय है जहाँ से सब लोग निकले हैं। आज चाहे हमारे विरोधी के यहाँ भी कोई नेता हैं तो उसी पाठशाला से निकले।
अच्छा, एक गठबंधन में Pappu Yadav, नीतीश कुमार, तेजस्वी जी, Chirag Paswan, मुकेश सहनी, मांझी जी सब लोग रह सकते हैं।
भाई सारे लोग देख रहे हैं ना, ये सारे लोग महागठबंधन का शक्ल आप देखिए, जब से 22 अगस्त 2022 को बिहार में बीजेपी को सत्ता से बेदखल किया, महागठबंधन में आदरणीय नीतीश कुमार जी आए, इसके बाद आप देखिए देश की हवा बदली, पूरा देश देख रहा बिहार। आज देश में 19 पार्टियां, तमाम विपक्षी पार्टियां एक साथ बैठी सारे मुद्दे पर, ये उपलब्धि है।
पर, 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 पर Chirag Paswan नीतीश जी का लगातार विरोध कर रहे, इफ्तार पार्टी में भी इशार पास
भाई देखिए, राजनीति व्यक्तिगत कोई चीज़ नहीं लेनी चाहिए। राजनीति में विचारधाराओं की लड़ाई है, नीतियों की का विरोध होता है, लेकिन ऐसे अवसरों पर एक दूसरे के यहाँ जाते आते रहते हैं, यही खूबसूरती है।
नहीं, इफ्तार पार्टी में Chirag Paswan गए और इशारों इशारों में तंज कस दिया मुख्यमंत्री पे, वहां पे तो ये चीज नहीं होना चाहिए।
भाई जब अभी तो वो महागठबंधन में है नहीं, जब आप राजनीतिक सवाल करेंगे तो वो वहाँ पर उन्होंने अपनी बात जो वो कह रहे थे उन्होंने कहा, इसको हमने पहले ही कहा, इसका सियासत से कोई लेना देना नहीं है। ये इफ्तार का आयोजन देश और दुनिया में जाना जाता है आदरणीय लालू प्रसाद जी और राष्ट्रीय जनता दल का। तो कल कल भाई सियासत बदलेगा।
यानी इफ्तार से सियासत बदलेगा,
पिछली बार इफ्तार के बाद सियासत आप लोगों ने कहा बदला, लेकिन जो लोग ये आपसी भाईचारा कायम रखना चाहते हैं, जो मिल्लत, प्रेम भाव, सद्भावना इसमें विश्वास रखते हैं, वो सारे लोग इस हमारे विरोधियों के खतरनाक डिजाइन से ऊब चुके हैं।
बदला था।
तो सब लोग मिल बैठ करके प्रदेश की तरक्की अगर देश की तरक्की की बात अगर करते हैं, इसमें बुराई क्या है?
चलिए, ये आरजेडी के प्रवक्ता थे Mrityunjay Tiwari, साफ तौर पे कह दिया सब लोग मिलकर बैठ कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, प्रदेश की तरक्की की बात कर रहे हैं, तो बुराई क्या है। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहे Live Cities के साथ। Live Cities को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए, हमारे Facebook पेज को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।